नमस्कार मैं स्वीटी और आप देख रहे हैं देस्टी नूज एक बार फिर से भागलपूर में तेज रप्तार का कहर देखने को मिला है अनियंतरित कार ने मा बेटे को बाइक सवार मा बेटे को चानक ठोकर मार दे जिसके बाद मा बेटे की मौके वरदात पर ही मौत हो गई आपको बता दे कि दरसल मा बेटे यानि की पोथी के छटी कारिकरम से लोट रहे थे घर की ओर तभी अनियंतरित कार ने पीछे से बाइक सवार मा बेटे को ठोकर मार दे जिसके बाद दोनों की मौके वरदात पर ही मौत हो गई पुरा मामला खरीक थाना च्छेतर में टोल पलाजा की पास अनियंतरित कार ने बाइच सवार मा बेटे को धका मार दे जिसके मौके पर मौत हो गई वही मौजूद नवगच्या पुलस के पिर्ट्रॉली हम टीम ने सब को कबज में लेकर पोस्टमाटम के लिए नवगच्या अनुमंडल अस्पताल लाया जहां परिजनों के पहचान के लिए कुछ समय तक अस्पताल में रखा गया उसके बाद मिर्तक की परिजन की खोज पिन शुरू हो गई मिर्तक की पहचान निवास साह 38 और पिता स्वर्गिय उचित साह और गिता देवी 65 वर्श्रिय बताई जा रही है पोनिया जला मैं खंडन निवासी है मिर्तक महिला का पुत्र बार-बार ये कहकर बिहुस रहा था कि मेरी बच्चे की जन पर मेरी मा की म कि अज़ी 59 एक रफतन वह है मरी जोंस इक इंके साथ कोन है है क् miniature University मेरी भाई है क्चे कह देख कई निवास साथ सब्सक्राइब करहना चाहर लोग को कैसे पृद्ध सद्रकु Michael तो मतलब कब आई थी वहां से घर से कल गए थे कल रात पर भमतूर में रहे थे तो आपने सुना के सिधे तौर पर बरिजन का कहना है कि पोती की चठी कारिक्रम से घर की और वापस लोट रही थी मा बेटे निया चानक अन्यंत्रित कार्णी ठोकर मार दे जिसके बाद मौके वर्दात पढ़िए उसकी मौत हो गई पेट्रॉलियम कर रही नवगचिया पोल मामली की चानविन में पुलस भी जुट चुकी है और मामला दर्ज कर चुकी है ऐसा ही आगे के करवाई के लिए क्या कुछ करती है उतो देखने बाली बात होगी ऐसा ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें देश्टी नूस तनने बात